नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 13, 14, 15 और 16 मई के लिए दैनिक राशी फल आईए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा ग्यारवी राशी लेते हैं अक्वैरिस यानि कुम राशी 13 मई के दिन आप एक सशक्त व्रक्ति की तरह से रहेंगे जब आप लोगों को अपने अनुसार घुमाना भी चाहेंगे और उन्हें अपने अनुसार चलाना भी चाहेंगे आपका प्रभाव लोगों पर जल्दी पड़ेगा लोग आपकी बातों में जल्दी आ जाएंगे जिसकी वज़ा से लोग आपसे प्रभावित होकर आपका काम भी कर देंगे इसलिए जब आप लोगों को इस दिन प्रभावित कर रहे हों तो ध्यान रखें कि आपका उद्देश्य क्या है, आपका उद्देश्य अच्छा होना चाहिए, किसी भी बुरे उद्देश्य के लिए लोगों को प्रभावित करने का कारें ना करें, क्योंकि इससे आपको ही नुकसान हो सकता है तेरा माई के दिन आप अगर किसी सिच्वेशन में एक बंधे-बधे रूटीन से हट कर कुछ करना चाहते हैं तो इसके लिए ये दिन बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है चौदा माई के दिन आप स्वास्थ में लाव का अंगो करेंगे परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ में यदि कोई समस्या थी तो वहां भी लाव दिखना शुरू हो जाएगा इस दिन बिगड़े रिस्टों में फिर से जान फूकने की कोशिश की जा सकती है और इस प्रकार से भी कोशिश की जा सकती है कि वे रिलेशन जो आप से छूट गए थे एक बार फिर से आपके साथ हा जाएं 14 माई के दिन आप किसी प्रकार से किसी को प्रामिस इत्यादिन ना करें इस बात का विशश लिखन रखेएगा क्योंकि आपके द्वारा किये गाया वैदा आपके खिलाफ इस्तिमाल किया जा सकता है पंद्रा माई के दिन आपके जीवन में छोटे मोटे परिवर्तन होंगे लेकिन उनके बावजूद भाग्या आपके साथ रहेगा चूंकि भाग्या आपके साथ रहेगा इसलिए परिवर्तन आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे हलां कि बहुत सारी परिवर्तन आपके फायदे के लिए हैं लेकिन शुरुवात में वे आपको पसंद नहीं आएंगे ऐसी परिस्थित में जब परिवर्तन आपको पसंद ना आएं तो उन्हें नियती मानें और चीजों को उस प्रकार से ढ़लने दे जिस प्रकार से वे ढ़लना चाह रही हैं यानि किसी रिलेशनशिप में अगर कोई परिवर्तन आ रहा है तो उस परिवर्तन को आने दे वो बाद में जब auto set होगा तो आपको पता चल जाएगा कि requirement असल में इसी की थी आप जो सोच रहे थे आपका सोचना सही नहीं था एक बात का विशेश ध्यान रखिएगा कि 15 तारीक को positivity से भरे रहें बहुत ज़्यादा positive रहने की जरूरत है क्योंकि जितना positive रहेंगे परिवर्तन उतना positive होगा और अगर आप negative सोचना शुरू करेंगे तो उन परिवर्तनों में भी negative input चला जाएगा 16 माई के दिन आप लोगों का सही योग प्राप्त करने की कोशिश करेंगे जिसमें नाकाम हो सकते हैं इसलिए इस बात के लिए पहले से ही तयार रहें कि यदि आपको लोगों का सही योग नहीं मिलता है तो आप बुरा नहीं मानेंगे और भविश्य में लोगों का सही यो जैसे लोग आज आपको सहयोग नहीं कर रहे हैं, तो इसमें वस्तोता गलती आपकी है, अता कुमराशी, अपने आपको सहयोगिक विक्ति बनाने की कोशिश करें, हाला कि आप सहयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी आप रिजिट हो जाते हैं, ऐसी परिस्थित में जब आपके अंदर एक रिजिटनेस आए, एक अकडूपन, एक अकखरपन आए, तो स्वयम से बात करें, कि आपको इस प्रकार से अकड़ना नहीं चाहिए, और जितना मृदुल, जितना नरम व्यावभार आपका होगा, लोग आप से उतना ही प्रेम पूर व्यावभार करेंगे, इस करकरम आपको कैसा लगा, आप अपने सुझाओ दे सकते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यवाद, नमस्कार